Welcome to your favorite educational channel. So if you haven't subscribed yet, please subscribe and press the bell icon to never miss any update. So today we will start our chapter 3 Plant Kingdom Part 1. Chapter 1 and 2 already upload कर दिया है। अगर आपने उसको नहीं पढ़ा है पहले तो उसको पढ़ लीजिए ताकि आपका बेस स्ट्रांग हो जाए। Okay and then come to this plant kingdom because specially chapter two में आपको प्लांट किंगडम के बारे में थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन दिया हुआ है तो अगर आपने वो पढ़ा है तो आपके लिए ये काफ़ी ईजी होगा। Okay so chapter three plant kingdom इसमें हम पढ़ने वाले हैं algae bryophytes pteridophytes gymnosperm and angiosperm और उसके अलावा life cycle of plant and alteration of generation ठीक है। तो chapter 2 में हमने देखा है कि पहले जो साइंटिस्ट थे एरिस्टोटल उन्होंने दिया था बहुत, और लीनियस इन दोनों इन दोनों ने दिया था बहुत ही बेसिक लेवल पर दो classification that is plant and animal लेकिन उसके बाद कौन आए? वीटीकर आए 1969 में। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने और भी डिटेल्ड डिफाइंड डेफिनेशन दिया ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ किंगडम तो उसमें जो है ना प्लांट किंगडम को बहुत सारी चीज़ों से अलग कर दिया गया, है ना? जैसे फंजाई भी इसमें था पहले प्रोटिस्टास भी थे इसमें तो उनको रिमूव करके इनको एक अलग कैटेगरी नया दिया और भी डिफाइंड तो इसमें सारे क्या आते हैं? Algae bryophyte pteridophyte gymnosperm angiosperm ये सब आते हैं प्लांट में, ठीक है? तो पहले जो थे ना कैरोलस लीनियस उन्होंने क्या किया था? सुपरफिशियल मॉर्फोलॉजी के बेसिस पर उनको एक ही कैटेगरी में, एक ही किंगडम में डाल दिया था। कौन कौन से कैरेक्टर्स थे उसमें? Habit colour number shape of leaves इन सबको देखा और डाल दिया। और ये सारे कौन से कैरेक्टर्स थे? वेजिटेटिव कैरेक्टर या फिर उसको कह लो कि एंड्रोशियम स्ट्रक्चर ठीक है, जिसको दिया था लीनियस ने। और इस पूरे सिस्टम को क्या बोलते हैं? आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम लेकिन ये जो सिस्टम था ना, ये क्या कर रहा था? इक्वल वेटेज दे रहा था वेजिटेटिव एंड सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक को, जो कि एक्सेप्टेबल नहीं था, क्योंकि हमें पता है कि वेजिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स जो है ना, वो बहुत ही इजीली अफेक्ट होते हैं एनवायरनमेंट में। अगर आप देखोगे ना कि एक जो चाइल्ड है, अगर वो साउथ रीजन में उसका बर्थ हो रहा है या फिर नॉर्थ रीजन में बर्थ हो रहा है तो आप देखोगे कि, कि अगर उन्हें खाना पीना सब कुछ सेम दिया ना फिर भी उनकी जो मॉर्फोलॉजी में डिफरेंस आएगा आएगा है ना? अगर वो एक ही इंसान के बच्चे हैं फिर भी उनमें डिफरेंस आएगा। तो ये चीज़ें तो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम के अगेंस्ट क्या आ गया? नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम ओके और ये किसके बेस पे था? Based on natural affinities among the organisms और क्या क्या कंसिडर किया गया? तो इसमें ये कंसिडर था कि एक्सटर्नल फैक्टर्स तो है ही, उसके अलावा इंटरनल फैक्टर्स भी इंक्लूडेड है। And internal factors like ultrastructure anatomy embryology and phytochemistry okay और ये जो है क्लासिफिकेशन दिया था किसने? बेंथम एंड हुकर ने दिया था ओके ये नेम्स आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
सारे साइंटिस्ट के नेम की आपको एक अलग लिस्ट बना लेनी है, ठीक है, ताकि आपको याद रहे। फिर नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम के बाद कौन सा आया? Phylogenetic classification system. Now what is this phylogenetic? Means those which are related to the evolution, मतलब ऐसी चीज़ें जो इवोल्यूशन से एक दूसरे से लिंक है। और ये फाइलोजेनेटिक क्या एज्यूम करता है कि organisms belonging to the same taxa have a common ancestor, मतलब कि सिमिलर जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनका जो एक एंसेस्टर होगा वो क्या होगा, वो सेम होगा, एक ही होगा, लेकिन वो आगे जाते जाते थोड़ा सा उनमें डिफ्रेंशिएट हो जाता है, तो वो होता है फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम। ओके, इसके बाद क्या आया? न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी आया। तो इसमें क्या है ना, इसमें जितने भी ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जितने भी, चाहे वो हंड्रेड ही क्यों ना, उनको कंसिडर किया जाता है कि ये सारे कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स है, मतलब कि सेम क्लासिफिकेशन में होगा। ओके, उसके बाद आया साइटोटेक्सोनॉमी, मतलब कि ऐसा टेक्सोनॉमी जो कि बेस था सेल इंफॉर्मेशन के बेस पे, मतलब कि किस की बॉडी में कितने सेल्स हैं, उस सेल के अंदर कितने क्रोमोसोम नंबर है। आपको पता होगा कि हर एक ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग क्रोमोसोम नंबर होते हैं। जैसे ह्यूमन में कितने, होमोसेपियंस में 23 पेयर्स होते हैं, मीन्स टोटल 46 होते हैं, है ना। तो इसी तरीके से हर एक ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग क्रोमोसोम नंबर होता है, उन क्रोमोसोम्स का स्ट्रक्चर भी अलग होता है और उन सारे क्रोमोसोम्स के बिहेवियर्स भी अलग होते हैं और सेल का बिहेवियर भी अलग होता है। तो उनके बिहेवियर की और स्ट्रक्चर के और क्रोमोसोम नंबर के बेसिस पे साइटोटेक्सोनॉमी आया। And the last one is chemotaxonomy, means जितने भी प्लांट्स के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं ना, उसके बेसिस पे इनको क्लासीफाई किया गया। And this is used by taxonomist these days, ये प्रेजेंट में यूज हो रहा है। Okay, so now comes the first member of plant kingdom, that is algae. Okay, so algae हमें पता है कि ये ऑटोट्रॉपिक है, हमने चैप्टर नंबर 2 में भी पढ़ा है, है ना। तो ये है ऑटोट्रॉपिक क्योंकि इसके पास क्लोरोफिल होता है एंड दैट इज वाई वो फोटोसिंथेसिस करके अपना फूड खुद ही प्रिपेयर करता है। ओके, नाउ ये जो है ना एक्वेटिक तो होते ही है, है ना, फ्रेश वाटर एंड मराइन में तो रहते ही हैं, बट उनके अलावा they also reside on moist stones, soils and woods, वहाँ पे भी ये रहते हैं। और कुछ आल्गी एसोसिएट हो जाते हैं with other organism for the survival. ये भी हमने chapter 2 में देखा था कि आल्गी अगर फंजाई के साथ एसोसिएट हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, लाइकेन बोलेंगे। और अगर एनिमल्स के साथ एसोसिएट हो जा रहा है ना, उसका एग्जाम्पल क्या है, sloth bear. Okay, now we come to the structure of algae. तो इसका जो साइज एंड फॉर्म है ना आल्गी का, बहुत ही वेरिएबल होता है, ठीक है। देखो अगर आल्गी कॉलोनीज बनाती है तो उसका फॉर्म कैसा होगा, एक वॉल्वोक्स की तरह होगा, ठीक है। लेकिन अगर वो फिलामेंटस होती है, फिलामेंट्स होते हैं उसमें, तो उसका फॉर्म कैसा होगा, यूलोथ्रिक्स एंड स्पाइरोगारा की तरह होगा। और बहुत ही कम ऐसे आल्गी होते हैं जिसका फॉर्म कैसा होता है, एक प्लांट की तरह होता है, लेकिन वो रेयरली होते हैं, ठीक है। बट मोस्टली क्या होते हैं, या तो वो कॉलोनी बनाते हैं या तो फिर वो फिलामेंट्स होते हैं। कॉलोनी बनाएंगे तो वॉल्वक्स हुआ और फिलामेंट्स बनाएंगे तो Ulothrix and Spirogyra. So next is reproduction in algae. तो ये भी हमने chapter 2 में डिटेल में देखा है, है ना। यहाँ पे फिर से वही चीज़ें लिखी हुई हैं, देख लेते हैं एक बार शॉर्ट में कि आल्गी जो है वो तीन तरीके से रिप्रोडक्शन करता है, एक तो वेजिटेटिव, दूसरा एसेक्सुअल, तीसरा sexual. Okay, so vegetative reproduction involves fragmentation and each fragment will develop into a thallus, उससे वो नया आल्गी प्रोड्यूस हो जाएगा। Is it clear? Next है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसमें क्या होगा, प्रोडक्शन ऑफ स्पोर्स होगा एंड मोस्ट कॉमन स्पोर्स कौन सा है, जू स्पोर्स है। ओके, और ये जो है ना ये फ्लैजिलेटेड होते हैं, मीन्स दे आर मोटाइल, और जब जर्मिनेट होते हैं तो एक नए प्लांट को, अ, राइज करते हैं। Now the third one is sexual reproduction. Now इसमें क्या होता है ना, फ्यूजन ऑफ टू गैमेट्स होता है। तो यहाँ पर डिफरेंस देखो एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल में। Asexual involves spores whereas sexual reproduction involves gametes. Okay, fusion of two gametes. अभी ये जो दोनों गैमेट्स है ना, या तो वो सेम हो सकते हैं या तो डिफरेंट हो सकते हैं। देखो अभी ये गैमेट्स कैन बी फ्लैजिलेटेड और नॉन फ्लैजिलेटेड। फ्लैजिलेटेड मतलब कि उनके पास मूवमेंट करने की एबिलिटी होगी, उसका एग्जाम्पल है यूलोथ्रिक्स। और अगर नॉन फ्लैजिलेटेड है मतलब कि वो मूवमेंट नहीं कर सकते, लेकिन उनका जो फ्लैजेला का साइज है वो सेम होगा दोनों केस में। ओके, तो ये नॉन फ्लैजिलेटेड का एग्जाम्पल क्या है, स्पाइरोगायरा। और यहाँ पे क्या हो रहा है ना, जो गैमेट्स हैं वो दोनों सेम साइज के हैं, तो उसको हम बोलेंगे आइसोगैमस। आइसो का मतलब होता है same and gamous means gamete, so isogamete और सेम साइज। अगर दो डिसिमिलर गैमेट्स का फ्यूजन हो रहा है तो उसको बोलेंगे एनआइसोगैमस। एग्जाम्पल आपको याद रखना है हर एक का, बहुत इंपॉर्टेंट है, यूडोरीना। ओके, अभी थर्ड वन इज oogamous. इसमें क्या होता है, एक large motile female gamete and a smaller motile male gamete, उन दोनों का फ्यूजन होता है, उसको बोलते हैं oogamous. इसका एग्जाम्पल कौन सा है, Volvox and Fucus. Now let's see some example of algae differentiated into green algae, brown algae and red algae. So the first one is green algae. A1 is a Volvox and A2 is Ulothrix. Okay. Now here comes brown algae number, uh, B. So 1 is Laminaria, 2 is Fucus and 3 is Dictyota. Okay, so you see the structure and figure, what they have, different different like fronds, midrib, holdfast, and some has stipe and air bladder, है ना? Okay, and here is red algae, the third one. So C1 is Porphyra and C2 is Polysiphonia. Okay, so these are the different algae.
So now we see the uses of algae. Okay, so around 50% of carbon dioxide को फिक्स ऑन द अर्थ कौन करता है? Through algae, because algae has the ability to photosynthesis, और इसी वजह से वो ऑक्सीजन का लेवल एनवायरनमेंट में इंक्रीज कर देते हैं। And this is why they are the primary producer of energy rich compound. ये आल्गी क्या होते हैं? प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं ऑफ एनर्जी रिच कंपाउंड, क्योंकि ये बेसिस होते हैं फूड साइकिल के। जितने भी एक्वेटिक एनिमल है ना, उनकी फूड साइकिल का बेसिक कौन है? आल्गी ही है। फर्दर आल्गी जो है वो एज ए फूड भी यूज़ होता है और उसकी सेवेंटी स्पीशीज है जो कि फूड की तरह यूज़ होता है। इसमें specifically Porphyra, Laminaria and Sargassum भी आते हैं। इसके अलावा जो आल्गी है वो कमर्शियली यूज़ भी होता है। कैसे? Marine brown and red algae वो प्रोड्यूस होते हैं लार्ज अमाउंट ऑफ हाइड्रोकोलोइड्स, मतलब कि ऐसे सब्सटेंस जो कि वाटर को होल्ड करते हैं। And the example is algin which is a brown algae and carrageen which is a red algae. Okay, next is agar. Agar जो है वो यूजफुल होता है टू ग्रो माइक्रोब्स। अगर आप इन फ्यूचर कहीं लैब में वर्क करेंगे तो वहाँ पे आपको माइक्रोब्स ग्रो करने, करने की ज़रूरत पड़ सकती है, तो उसमें क्या यूज़ करते हैं? अगार को करते हैं। फिर आप जो आइसक्रीम खाते हो, जेलीज खाते हो ना, उसमें भी अगार का ही यूज़ करते हैं वो लोग for preparation. So agar is nothing but a algae. Now next one very important is chlorella. Now what is chlorella? It is a unicellular algae rich in proteins. ये जो, ये, ये जो आल्गी है ना वो रिच इन प्रोटीन्स है, इसीलिए जो लोग स्पेस में ट्रैवल करते हैं वो लोग इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। और इस पैराग्राफ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए कोई भी एग्जाम्पल इसमें मिस नहीं करना है, ठीक है। अच्छे से पढ़ना है, हर एक को पढ़ना ही बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके NEET और ए आई पी एम टी में भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं, बनते हैं इससे, है ना, तो कुछ भी मिस नहीं करना है। Okay, now this algae has been divided into three main classes. तीन मेन क्लासेस हैं, कौन कौन से? क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी, ठीक है। ये हम देखेंगे कि कैसे, किस बेसिस पे ये डिफ्रेंशिएटेड है। ये तो हमें पता चल रहा है कि क्लोरोफाइसी मतलब कि ऐसा आल्गी जो कि जिसके पास क्लोरोफिल है, है ना। So let's see Chlorophyceae first. तो देखो जितनी भी ग्रीन आल्गी है ना वो सब किसमें आते हैं? क्लोरोफाइसी में आते हैं, ठीक है। फिर उनकी प्लांट बॉडी कैसी होती है? यूनिसेल्यूलर, कॉलोनियल और फिलामेंटस। ये हमने देख लिया आल्गी में, है ना, कि कॉलोनी कैसी होती है, फिलामेंटस किसके होते हैं। तो या तो वो सिंगल सेल्ड होगा, या तो कॉलोनी बनाएगा, या तो वो फिलामेंटस होगा, मीन्स मोटाइल होगा। ओके, फर्दर अभी देखो ये जो है क्लोरोफाइसी नाम क्यों आया इसका? क्योंकि इसका डोमिनेंस है पिगमेंट का of chlorophyll A and chlorophyll B, मतलब कि ऐसा पिगमेंट है ये जो कि फोटोसिंथेसिस करने के लिए हेल्पफुल होता है। ओके, और इसी वजह से इसका जो कलर है वो ग्रास ग्रीन होता है। मीन्स जो ग्रास की कलर होती है ना एकदम ग्रीन, वैसा ग्रीन का कलर होता है इन आल्गीज का। ओके, फर्दर अभी ये जो पिगमेंट्स है, हमें पता है कि ये पिगमेंट क्लोरोफिल कहाँ पे होता है, क्योंकि क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से फोटोसिंथेसिस हो सकती है। तो फोटोसिंथेसिस कौन करता है? प्लांट करता है। तो प्लांट के अंदर ऐसी क्या चीज़ है जो, जो प्लांट फोटोसिंथेसिस करता है पर एनिमल नहीं करता है, तो वो है क्लोरोप्लास्ट। तो ये क्लोरोफिल पिगमेंट कहाँ पे होगा? कोई भी पूछेगा तब आप बता सकते हो कि क्लोरोफिल पिगमेंट कहाँ पे होगा, क्लोरोप्लास्ट में होगा। ओके, फर्दर अभी ये क्लोरोप्लास्ट का शेप देख रहे हैं कैसा होता है, या तो वो डिस्कोइड हो सकता है, या तो plate like, reticulate, cup shaped, spiral और ribbon shaped in different species. मतलब कि जितने भी आल्गीज हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, उन सब में शेप जो है आल्गी का वो वेरी करेगा। ज़रूरी नहीं कि हर एक में डिस्कोइड ही हो, हर एक में प्लेट लाइक ही हो, वो डिपेंड करता है स्पीशीज टू स्पीशीज। ठीक है। Now further most member of the algae have one और मोर स्टोरेज बॉडीज। तो उनके पास स्टोरेज बॉडीज होती है, एक से ज़्यादा हो सकती है। जैसे हम, हमें पता है ना कि प्लांट में होता है एक वैक्यूल होता है, बड़ा सा वैक्यूल होता है। ये आप जब प्लांट सेल पढ़ोगे तब डिटेल में पढ़ोगे। So it is use for the storage purpose. इसी तरीके से एल्गीज में भी होता है। So that storage body is called pyrenoids. ये पायरिनोइड्स कहाँ पर लोकेटेड होते हैं? They are in the chloroplast. और ये कंटेन क्या करते हैं? तो along with starch they also contain protein. तो स्टार्च तो होता ही है, हमें पता है कि सारे प्लांट जो है वो फूड को in the form of starch store करते हैं, but along with starch algae also contain protein. Okay, now कुछ आल्गी ऐसे होते हैं जो अपने फूड को ऑयल ड्रॉपलेट के फॉर्म में भी स्टोर करते हैं। ओके, अभी आल्गी का जो सेल वॉल होता है वो कैसा होता है? यूजुअली रिजिड होता है। ठीक है, तो उनके डबल लेयर सेल वॉल होती है। तो inner layer is of cellulose and outer layer किसका बना होता है? पेक्टोज का बना होता है। ओके, इज इट क्लियर? ठीक है, फर्दर क्या है यहाँ पे? Further it is about the reproduction. वो हमने ऑलरेडी देख लिया है कि आल्गी में कैसा होता है। तो सिमिलरली क्लोरोफाइसी में भी वैसे ही होता है बाय फ्रेगमेंटेशन, एंड अगर वेजिटेटिव है तो फिर एसेक्सुअल है तो वो स्पोर्स फॉर्म करेगा, जू स्पोर्स फॉर्म करेगा। और ये जू स्पोर्स कहाँ प्रोड्यूस होते हैं? वो जू स्पोरेंजिया में प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, और अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है तो वो क्या करेगा? फॉर्म ऑफ सेक्स सेल्स करेगा। एंड सेक्स सेल्स कैसे हो सकते हैं? या तो आइसोगैमस या एनाइसोगैमस या ऊगैमस, मतलब कि formation of gametes and fusion of gametes. ठीक है, ये हमने ऑलरेडी देख लिया है। एग्जाम्पल आपको याद रखना है कि ग्रीन एल्गी के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, ये अभी आपने फिगर में भी देखा है ना। Now we come to Phaeophyceae. Phaeophyceae को ब्राउन एल्गी भी बोलते हैं। ये फाउंड कहाँ पे होते हैं? मराइन हैबिटेट्स में। और इसका जो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है वो है एक्टोकार्पस। हमने देखा कि यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा और green algae, but here Ectocarpus is brown algae. Okay, और आपने आ, सुना होगा केल्प्स के बारे में। What is kelp? Kelp is nothing but a seaweed. वो भी एक ब्राउन आल्गी ही है। तो वो सी वीड है जो, जो कि बहुत ही लॉन्ग होता है, इतना लॉन्ग होता है कि वो हंड्रेड मीटर्स तक भी जा सकता है। ओके, अभी ये जो ब्राउन आल्गी है ना वो किसकी वजह से है?
ये हमने देखा क्लोरोफाइसी में कि वो ग्रीन कलर का है क्योंकि उसमें डोमिनेंटली कौन सा है, chlorophyll A and chlorophyll B pigment. But Phaeophyceae जो है वो ब्राउन आल्गी है, तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंट कुछ पिगमेंट तो होगा, है ना। तो वो कौन सा है, तो देखो क्लोरोफिल ए तो इसमें होता ही है, उसके अलावा कौन सी होती है, क्लोरोफिल सी भी होता है एंड कैरोटिनोइड्स एंड जेंथोफिल। तो इसमें जो होता है ना वो जेंथोफिल पिगमेंट की, अ, कम ज़्यादा मात्रा के हिसाब से कलर जो है वो डिफरेंट हो जाता है फ्रॉम ग्रीन आल्गी। और ये जेंथोफिल पिगमेंट को क्या बोलते हैं, फ्यूकोजैंथिन, उसकी वजह से वो हो जाता है ब्राउन कलर का। नेक्स्ट देखते हैं, Next is the storage of food. So Phaeophyceae stores food in the form of laminarin और मैनिटॉल। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और फर्दर जो ये वेजिटेटिव सेल्स होते हैं ना, उसका सेल वॉल कैसा होता है, यूजुअली सेल्यूलोजिक होता है, और वो कवर कैसे होता है, by gelatinous coating of algin. ये हमने ऑलरेडी देख लिया है ना हाइड्रोकोलोइड्स वाला। फर्दर है इसकी जो बॉडी होती है, जो हमने अभी फिगर्स देखा था उसमें क्या क्या था, स्टाइप था, होल्ड फास्ट था, फॉन्ट ये था ना। तो ये होता क्या, अब हम देखते हैं इसको। सो, जो पार्ट ज़मीन से जुड़ा हुआ होता है उसको बोलते हैं होल्ड फास्ट, मतलब वो होल्ड कर रहा है ज़मीन आपका, ठीक है। फर्दर स्टाइप क्या होता है, जो स्टेम लाइक होता है ना उसको स्टाइप बोलते हैं। एंड थर्ड क्या है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर जो होता है उसको फ्रॉन्ड बोलते हैं, और वही करता है फोटोसिंथेसिस, ठीक है। फर्दर यहाँ पे रिप्रोडक्शन दिया हुआ है। सो, इसमें भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे होता है, बाय फ्रेगमेंटेशन। अभी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है ब्राउन आल्गी में, बाय बाई फ्लैजिलेटेड जूस्पोर्स, मतलब दो फ्लैजिला होंगे और वो दोनों कैसे होंगे, अनइक्वल साइज के होंगे। और अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है तो उसमें क्या होगा, गैमेट्स पायरीफॉर्म मतलब कि पियर शेप फॉर्म करता है and bear two lateral attached flagella, इसमें भी फ्लैजिला अटैच होता है, ठीक है। इसके कॉमन एग्जाम्पल आप याद रख लेना, Ectocarpus, Dictyota, then Laminaria, Sargassum and Fucus. Okay, now next we come to Rhodophyceae.
So now these members are commonly called as red algae. Why? Because they have predominantly red pigment, and which is that pigment? R phycoerythrin, है ना। अच्छा, अभी मेजोरिटी जो रेड आल्गी होते हैं ना वो कैसे होते हैं, मराइन होते हैं, और उनका जो कॉन्सेंट्रेशन मतलब कि वो ज़्यादा मात्रा में कहाँ पाए जाते हैं, तो वार्मर एरियाज में, ठीक है। Now they occur in both well lighted regions close to the surface of water and also at great depth in the ocean. मतलब कि ये जो रेड आल्गी है ना वो आप देखोगे तो कोई ओशन में या फिर कहीं पे भी जहाँ पे वाटर का सरफेस होगा ना वहाँ भी मिलेगा, और आपको डेप्थ में भी जितना अंदर जाओगे ना वहाँ पे भी मिलेगा। ओके, फर्दर इसकी जो रेड थैली होते हैं ना, what is thallus? Thallus, thallus को ही थैली बोलते हैं प्लूरल में। तो रेड थैली जो होता है वो कैसा होता है, मोस्टली
मल्टी सेल्यूलर होता है और कुछ का जो बॉडी होती है वो कैसी होती है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन होती है। So it stores food as a floridean starch which is very similar to amylopectin and glycogen in the structure. अच्छा, ये ग्लाइकोजन जो है वो क्या होता है, वो भी स्टोरेज के लिए यूज़ होता है, बट एनिमल्स में यूज़ होता है, है ना। तो उनके जैसा ही, तो अमाइलोपेक्टिन एंड ग्लाइकोजन का जो स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल उनके जैसा ही होता है फ्लोरिडियन स्टार्च, जिसमें वो फूड को स्टोर करता है, ठीक है। नाउ इसके जो स्पोर्स कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं। अगर वो एसेक्सुअली भी कर रहा है तो भी नॉन मोटाइल स्पोर्स होते हैं, और सेक्सुअली भी कर रहा है तो भी उसके जो, अ, गैमेट्स होते हैं वो भी कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, ठीक है। और तो हमें ये तो पता ही है कि वेजिटेटिव में रिप्रोडक्शन कैसे होता है, by fragmentation. Is that clear? तो कहीं पे भी डाउट हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में मुझे, अ, पूछ लीजिएगा, मैं आपके क्वेश्चंस का, आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगी। Now further we see important, uh, table which, which shows the division of algae and their main characteristic. देखो हमने ये, हमने ये डिटेल में देखा कि क्लासेस कौन-कौन से तीन हैं, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी एंड रोडोफाइसी, ठीक है। अभी यहाँ पे जो ये टेबल है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसको बहुत अच्छे से याद रखना पड़ेगा। और इसमें क्या-क्या चीज़ें दी हुई है देखो, पहला एक कॉमन नेम, तो कौन-कौन सी आल्गी थे, green algae, brown algae, red algae. उसके बाद उसके पिगमेंट्स, कौन-कौन से पिगमेंट्स की वजह से उनका कलर ये है, वो याद रखना है आपको। फिर वो फूड किस तरह से स्टोर करता है, उनका सेल वॉल कि-, किस चीज़ का बना हुआ है, फिर उनका जो फ्लैजेला का नंबर है, उनका पोजीशन और इंसर्शन, ये भी आपको याद रखना है। और लास्ट में हैबिटाट, हैबिटाट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो कोई नहीं पूछता है, लेकिन उसके जो पिगमेंट्स हैं, stored food, cell wall, common name, ये सारी चीज़ें हैं जो हैं वो पूछी जाती हैं और ये आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। आप अगर अपना नोट्स बना रहे हैं ना, तो इस टेबल के बगल में आप एक एग्जाम्पल का भी टेबल लगा दें और सारे एग्जाम्पल्स को वहाँ पे नोट कर दें। क्या होगा कि आप जब भी पढ़ने बैठेंगे ना तो आपको चीज़ें यहाँ वहाँ ढूंढनी, ढूंढनी नहीं पड़ेगी, आपको वहीं पे मिल जाएगी। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं रोडोफाइसिया के, that is Polysiphonia, Porphyra, Gracilaria and Gelidium, ठीक है। इसको आप याद कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे हमारा आल्गी जो है वो कंप्लीट होता है, ठीक है।
अब आते हैं ब्रायोफाइट्स पे। तो इसमें दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं, वो है मॉस एंड लीवर वर्ड्स, ओके। और ब्रायोफाइट जो है ना वो पहला प्लांट है जो कि टेरेस्ट्रियल हुआ था, मतलब कि लैंड पे आया था, ओके, ठीक है। और ये कहाँ पे फाउंड होता है, तो mostly in moist shaded areas in the hills. अच्छा, अभी आप यहाँ पे फिगर में देख रहे हो ना, दो फिगर्स हैं, तो एक जो है ये, ये है तो ब्रायोफाइट्स ही, लेकिन एक है फीमेल और एक है मेल। पर आपको कैसे पता चलेगा कि फीमेल कौन सा है, मेल कौन सा है? तो देखो, जिसके पास आर्ची गोनियोफोर है ना, जिसके आपको दिख रहा है येलो कलर का बहुत ही ब्यूटीफुल, अ, फ्लावर टाइप है ना, वो होगा फीमेल। और इसमें क्या होता है, गेमा कप होते हैं, राइजोइड्स भी प्रेजेंट होते हैं। और दूसरा जो एंथेरेडियोफोर है वो क्या होगा, मेल होगा। हमें पता है कि कोई भी फ्लावर होता है ना, आप ये फ्लावरिंग प्लांट में डिटेल में पढ़ोगे, पर देखो उसमें ना दो पार्ट होते हैं, ओवरी एंड एंथर्स। तो जो एंथर पार्ट होता है ना वो मेल होता है हमेशा। तो एंथेरेडियोफोर अगर आ गया तो
एंथर आ गया ना, मतलब कि वो मेल पार्ट हो गया, ठीक है। तो ऐसे आप याद रखना कि एंथर आएगा तो मेल पार्ट होगा और उसके अलावा आएगा तो फीमेल पार्ट होगा। तो फीमेल में कौन सा है? आर्कीगोनियोफोर, ओके। तो ये जो फिगर्स है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके NEET एग्जाम में भी आया हुआ है, तो इसको आपको इग्नोर नहीं करना है, अच्छे से इसको पढ़ना है और याद रखना है कि कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है। ओके, नेक्स्ट जो है वो है मॉसिस, that is Funaria. Funaria का आपको स्पोरोफाइट, गैमेटोफाइट दोनों आप देख सकते हैं यहाँ पे, जो लॉन्ग थिन सिलेंडर है ना ये, जिसमें आपके राइजोइड्स हैं, मेन एक्सिस हैं, लीव्स, शीट एंड कैप्सूल, ये सारे हैं। और उसके बाद कौन सा है? स्फैग्नम है, स्फैग्नम का गैमेटोफाइटिक दिया हुआ है। तो ये आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियंस ऑफ PLANT KINGDOM भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये वाटर में एज वेल एज लैंड में दोनों जगह पे रह सकते हैं, ठीक है। और इनको वाटर में क्यों जाना पड़ता है? फॉर द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। और ये रहते कहाँ पे? Damp, humid and shaded localities में। और इनका रोल क्या है? इनका इंपॉर्टेंट रोल है प्लांट सक्सेशन में और कहाँ पे? रॉक्स एंड सोइल्स में, ठीक है। सो जो ब्रायोफाइट्स है वो थोड़े ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड है आल्गी से। क्यों? क्योंकि अभी इवोल्यूशन हो रहा है ना, तो पहले आल्गी आया, फिर ब्रायोफाइट, फिर टेरिडोफाइट, फिर जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, इस तरीके से। तो अभी हमारा ब्रायोफाइट्स आ गया है जो कि दोनों जगह पे रह सकता है, water as well as terrestrial पे, है ना। तो इसका जो सेल होता है वो कैसा होता है? या तो यूनिसेलुलर या तो मल्टीसेलुलर राइजोइड्स। अभी आपने देखा फ्यूनेरिया में राइजोइड्स थे ना, तो ये जो होते हैं ना वो लैक करते हैं true root, stem and leaf, पर उसके पास वैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं, है ना। उसको हम एग्जैक्टली नहीं बोल सकते हैं कि ये रूट्स ही हैं, ये स्टीम्स ही हैं, ये लीव्स ही हैं, बट उनके जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं क्योंकि इवोल्यूशन हो रहा है। और जो मेन प्लांट बॉडी होती है ना ब्रायोफाइट की, वो कैसा होता है? हैप्लोइड होता है। वो प्रोड्यूस तो करता है गैमेट्स एंड इसलिए उसको क्या बोलते हैं? गैमेटोफाइट, ठीक है। तो बॉडी कैसी है उसकी? हैप्लोइड है, गैमेट प्रोड्यूस कर रहा है, इसीलिए ब्रायोफाइट्स आर गैमेटोफाइटिक, ओके। अभी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखनी है और एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि ब्रायोफाइट जो है ना वो ही गैमेटोफाइट है, बाकी जितने भी हैं टेरिडोफाइट, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, वो सब क्या है? वो स्पोरोफाइटिक है। तो ये डिफरेंस है, मेजर डिफरेंस है और ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ओके। नाउ नेक्स्ट है सेक्स ऑर्गन्स। ब्रायोफाइट्स में कैसे होते हैं? मल्टीसेलुलर होते हैं और मेल सेक्स ऑर्गन को क्या बोलते हैं? एंथेरेडियम बोलते हैं। और ये प्रोड्यूस क्या करते हैं? बाईफ्लैजेलेट एंथेरोजोइड्स। और फीमेल सेक्स ऑर्गन को क्या बोलते हैं? आर्किगोनियम, जो कि फ्लास्क शेप होता है और प्रोड्यूस क्या करता है? सिंगल सेल। ये आपने फिगर में भी देखा ना, एंथेरेडियम, आर्किगोनियम, ये भी आपको याद रखना है। और इसका जो जाइगोट है वो रिडक्शन डिवीजन में इमीडिएटली नहीं जाता है, ओके, क्योंकि इसमें पहले कुछ स्टेप्स होते हैं, जैसे कि, अ, जाइगोट फॉर्म हुआ, उसके बाद क्या होता है? माइटोसिस होता है। माइटोसिस के बाद क्या होगा? उसका एम्ब्रियो फॉर्मेशन होगा, उसके बाद कुछ और स्टेजेस होते हैं, तब जाकर के उनका रिडक्शन डिवीजन होता है, बट इमीडिएटली नहीं होता है, ठीक है। और ये जो है वो प्रोड्यूस क्या करते हैं? Multicellular body called sporophyte. Further ब्रायोफाइट्स का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस कम है बट उसका इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ज़्यादा है कि ये मोस्टली यूज़ किसमें होता है? For food for herbaceous mammals, birds and other animals like that. और इसके जो इंपॉर्टेंट स्पीशीज कौन सा है? स्फैग्नम, जो कि एक मॉस है। ओके, वो क्या प्रोवाइड करता है? पीट प्रोवाइड करता है, जो कि यूज़ किसमें होता है? As a fuel. नेक्स्ट ये ट्रांसशिपमेंट में भी यूज़ होता है बिकॉज हमने देखा कि इसके पास वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है। Okay, and then mosses along with lichens are the first organisms to colonize rock. ये भी हमने देख लिया कि मॉसेज जो हैं वो कहाँ पे होते हैं? रॉक पे उनकी अपनी कॉलोनी बनती है। तो वो सबसे पहले थे लाइकेंस के साथ एसोसिएट होकर के उन्होंने अपनी कॉलोनी बनाई थी रॉक पर। और ये चीज़ें ना एग्जाम में ए आई पी एम टी में आपके पूछा गया है, NEET एग्जाम में भी एक दो बार पूछा गया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी ये तो था इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस, अब देखते हैं इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस। तो ये क्या करता है कि डिकम्पोज कर देता है रॉक्स को, जिससे क्या होता है ना हायर प्लांट्स को ग्रो करने में सुटेबिलिटी मिलती है। ठीक है, इससे क्या होता है कि जो सोइल इरोजन है उस, उसका इम्पैक्ट कम हो जाता है। Okay, so it reduces the impact of falling rain and prevents the soil erosion. Okay, तो ये हो गया आपका basic bryophytes. Now we see the bryophytes is divided into liverworts and mosses. तो सबसे पहले देखते हैं लीवर वॉर्ट। तो आपको इनका हैबिटेट तो पता चल ही चुका है कि ब्रायोफाइट्स कहाँ पे ग्रो होते हैं, मोइस्ट सैडी हैबिटेट में, है ना, जैसे कि streams, marshy ground, damp soil, bark of trees and deep in the woods, यहाँ पे होता है, है ना। तो प्लांट बॉडी कैसी होती है लीवर वॉर्ट की? थैलोइड होती है। एग्जाम्पल क्या है? मर्चेंटिया। और उनका थैलस कैसा होता है? डोर्सी वेंट्रल होता है। Okay, also they have leaf like appendages, मतलब उनके जो लीफ के मेंबर्स होते हैं ना उनके पास होता है, उनके स्टेम लाइक स्ट्रक्चर्स के ऊपर। ठीक है, आप फिगर देखोगे ना तो आपको क्लियरली समझ में आएगा। ओके, फर्दर है इसका रिप्रोडक्शन। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है? बाय फ्रेगमेंटेशन ऑफ थैली, या फिर वो फॉर्मेशन करेगा एक स्पेशलाइज स्ट्रक्चर को जिसको बोलते हैं गैमे। सो बाय अपीयरेंस गेमा कैसा होता है? They are green multicellular asexual buds होते हैं वो, एंड जो डेवलप किसमें होते हैं? स्मॉल रिसेप्टिकल्स जिसको बोलते हैं गैमा कप। ठीक है, और ये गैमा कप कहाँ लोकेटेड होता है? जो हमने अभी देखा थैली में। After this formation gemma becomes detach from the parent body, वो अलग हो जाता है पेरेंट बॉडी से और फिर उसका जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाता है इनटू न्यू इंडिविजुअल। ये तो था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो अभी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि male and female sex organs जो होते हैं ना वो प्रोड्यूस होते हैं या तो सेम या फिर अलग-अलग थैलस पे। ठीक है, उसके बाद जो स्पोरोफाइट्स हैं उनका डिफ्रेंशिएशन होता है into foot, seta and capsule, मतलब कि root like structure, stem like structure and leaf like structure. And then जब मियोसिस होता है तो स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं कैप्सूल के अंदर ही, और ये स्पोर्स जर्मिनेट किसमें होते हैं? फ्री लिविंग गैमेटोफाइट्स में। Okay, so this is all about liverwort. I hope आपको समझ में आया हो। तो अब हम नेक्स्ट आते हैं मॉसेस पर।
तो मॉसेस में दो स्टेज होते हैं, पहला है प्रोटोनीमा स्टेज एंड then दूसरा है लीफी स्टेज। जो प्रोटोनीमा स्टेज है वो डायरेक्टली डेवलप कहाँ से होता है? फ्रॉम स्पोर से होता है। और उसके जो कुछ खास फीचर्स हैं like they are creeping, green, branched and frequently filamentous, ठीक है। जबकि लीफी स्टेज है वो, वो कहाँ से डेवलप होता है? From secondary protonema as a lateral bud, ठीक है। मतलब प्रोटोनीमा स्टेज तो फॉर्म हो गया, अभी प्रोटोनीमा स्टेज को फॉर्म होने के बाद जो फॉर्म होगा ना फ्रॉम लैटरल बड, उसको बोलते हैं हम लीफी स्टेज। और वो कैसे होते हैं? अपराइट होते हैं, slender axis bearing spirally arranged leaves. तो इस स्टेज के बाद जो लीव्स फॉर्म होता है वो कैसा होता है? वो स्पाइरली अरेंज होता है, ओके। और इस स्टेज के बाद वो सोइल से कनेक्ट हो जाता है, अटैच हो जाता है through multicellular and branched rhizoid से। और यही स्टेज है जिसके पास सेक्स ऑर्गन्स होता है। सो, इसके बाद है रिप्रोडक्शन। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है वो एकदम कॉमन है, जैसे लिवरवॉर्ट में था बाय फ्रेगमेंटेशन एंड बर्डिंग, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या है ना, सेक्स ऑर्गन्स कौन से होते हैं? एंथेरिडिया एंड आर्किगोनिया। ये भी हमने देख लिया था फिगर में, कौन सा मेल होता है कौन सा फीमेल होता है, ये आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। और ये सेक्स ऑर्गन्स प्रोड्यूस कहाँ पे होते हैं? तो जो लीफी शूट्स होता है ना उसके एपेक्स पे, मतलब कि टॉप पर, ओके। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो स्पोरोफाइट्स मॉसेस के होते हैं वो ज़्यादा एलाबोरेट होते हैं लीवर वॉर्ट से, और यही रीज़न है कि मॉसेस जो हैं वो ज़्यादा बेटर हो जाते हैं लीवर वॉर्ट से। सो मॉसेस में सिर्फ स्पोरोफाइट्स ही एलाबोरेट नहीं होते, बल्कि उनका जो स्पोर डिस्पर्सल मैकेनिज्म है वो भी काफ़ी एलाबोरेट होता है देन लीवर वॉर्ट। सो अगर आपको एग्जाम में पूछा जाएगा कि विच इज़ बेटर मॉसेस और लीवर वॉर्ट, तो आपका आंसर क्या होगा? मॉसेस, ठीक है। इसके कॉमन एग्जाम्पल्स देख लीजिए, फ्यूनारिया, पोलिट्रिकम एंड स्फैग्नम, ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, ये था part 1 जिसमें हमने आल्गी और ब्रायोफाइट कंप्लीट कर लिया। part 2 आएगा जिसमें हम टेरिडोफाइट्स देखेंगे, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म और लाइफ साइकिल। तो अगर आपको कहीं पे भी डाउट हो आल्गी और ब्रायोफाइट्स में अभी तक जो भी हमने समझाया, जो भी हमने आज पढ़ा, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, कोई सजेशन है तो उसको भी आप इंक्लूड कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हेल्प मिल जाए। ओके, सो तब तक टेक केयर एंड बाय बाय।